फोन को इस्तेमाल करने के लिए उसके ऊपर जैसे ही आप नंबर ऐड करते हैं तो आपको कुछ इस प्रकार से देखने को मिल जाता होगा, बार बार इरोर मार रहा होगा या अकाउंट ब्लॉकेड लिख रहा होगा। Phonepe blocked, your PhonePe account is blocked for security reason, please tap contact support request for account unblocking, try again contact support और चेंज मोबाइल नंबर का इस कुछ इस प्रकार से ऑप्शन आपको दिख रहा है। तो इसको कैसे आप एक्टिवेट कर सकते हैं, वीडियो का लास्ट तक देखना। आज की इस वीडियो में आपको बता दूंगा कैसे आप अपने पेफोन अकाउंट को रीएक्टिवेट कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड चलते हैं मोबाइल के होम स्क्रीन के ऊपर और लाइव प्रूफ में आपको दिखाता हूँ कैसे आप अपने अनब्लॉक कर सकते हैं।
सो गाइज अभी मैं आ चुका हूँ अपने मोबाइल के होम स्क्रीन के ऊपर। आप देख सकते हैं पेफोन है। अगर आपके पास पेफोन नहीं है तो कैसे आप अपने ब्लॉक अकाउंट को अनब्लॉक कर सकते हैं, तो लिंक डिस्क्रिप्शन में आप वहां से जाकर के डाउनलोड करेंगे तो ही आपका जो पेफोन का जो भी प्रॉब्लम है सब वो सोल्यूशन क्लियर हो जाएगा। तो हम पेफोन के ऊपर क्लिक करेंगे। पेफोन के ऊपर जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपको नंबर यहाँ पे मांगेगा, नंबर उसके ऊपर ऐड कर देना है जो भी आपका नंबर है। नंबर ऐड करने के बाद से प्रोसीड के ऊपर क्लिक करना है। प्रोसीड के ऊपर क्लिक करने के बाद से जैसे कि आप देख सकते हैं इसके ऊपर लिखा हुआ आ गया कि account blocked, your PhonePe account is blocked for security reason, please tap contact support to request for account unblocking. इसके ऊपर ट्राई अगेन का मैसेज आ रहा है, कॉन्टैक्ट सपोर्ट का है और चेंज मोबाइल नंबर का है। तो इसको कैसे अनब्लॉक कर सकते हैं, ध्यान से आप देखना। इसके ऊपर हम बैक जाएंगे। बैक जाने के बाद से थोड़ा देर तक इसके ऊपर प्रेस करना है। प्रेस करने के बाद से ऐप जो इन्फॉर्मेशन दिख रहा है इसके ऊपर हमें क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद से आप कुछ कुछ इस प्रकार से देखने को मिल जाएगा ये। उसके नीचे ही आप देख सकते हैं यहाँ पर लिखा हुआ है कि फोर स्टॉप, तो इसके ऊपर फोर स्टॉप पर क्लिक करके ओके करेंगे। ओके करने के बाद से थोड़ा देर के बाद से आपको यहाँ पे दिखेगा क्लियर डाटा। क्लियर डाटा के ऊपर हम क्लिक करेंगे और क्लियर ऑल डाटा को हम क्लिक कर देंगे। उसके बाद से इसके ऊपर लिख रहा है कि आपका जो भी डाटा था वो सब डिलीट हो जाएगा। उसके बाद हम ओके करेंगे। ओके करने के बाद से कुछ इस प्रकार से आपको देखने को मिल जाएगा। उसके बाद से हम फिर हम बैक जाएंगे। बैक जाने के बाद से हम फिर दोबारा इसे ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद से हम फिर से दोबारा जो भी अपना नंबर था इसके अंदर नंबर ऐड करेंगे। जैसे यहाँ पर नंबर दिख रहा है हम नंबर को ऐड करेंगे। सेम ही ऐसा प्रॉब्लम दिख रहा है तो उसके बाद से यहाँ पे लिख रहा है कॉन्टैक्ट सपोर्ट लिखा हुआ है, कनेक्ट सपोर्ट, कनेक्ट सपोर्ट के ऊपर हम क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद से थोड़ा देर के बाद से आपको कुछ इस प्रकार से देखने को मिल जाएगा कि आप किस माध्यम से पेफोन के जो हेल्प सेंटर पे आप बात कर सकते हैं। यहाँ पे लिखा हुआ है कॉन्टैक्ट सपोर्ट लिखा हुआ है, कॉन्टैक्ट सपोर्ट, इसके ऊपर हम क्लिक करेंगे। जो भी आपका नंबर जो पेफोन नंबर है वो ब्लॉक हो चुका है, इसके ऊपर डालना है आपको जो भी नंबर आपको अनब्लॉक कराना है। नंबर डालने के बाद से हम नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद से जैसे ही आपको दिखेगा कि यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आया हुआ है कि इसमें I am not a robot लिखा हुआ है, तो I am not a robot पर क्लिक करेंगे। उसके बाद से इसके ऊपर कैप्चा को फिलअप करेंगे। कैप्चा को फिलअप करने के बाद से हम वेरीफाई पे क्लिक करेंगे। वेरीफाई को क्लिक करने के बाद से लिख रहा है कि सबमिट ए गेट ओटीपी लिखा हुआ है, इसके ऊपर हम क्लिक करेंगे। जैसे ही इसके ऊपर ओटीपी आएगा आप देख सकते हैं ओटीपी आने के बाद से आपका जो अकाउंट है वो सक्सेसफुली वेरीफाई हो जाएगा। तो कुछ इस प्रकार से अपने पेफोन ब्लॉक को अनब्लॉक कर सकते हैं।